सब्सक्राइब कीजिए स्मार्टेक इंफो चैनल को और बैल अकॉंदा भाई ये लेटेस्ट टुक्नाजी सुडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों शूमी का पोको फोन को कौन नहीं जानता जी हाँ शूमी ने रिसेंटली लॉंच किया था पोको ये फवन जो बहुती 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 कम बजट में फ्लाक्शिप किलर मोबाईल था तो उसकी फीचर्स आप सभी को पता है जैसे कि इसमें सबसे फास्टेस्ट प्रोसेसर स्नाप्रागन 845 प्रोसेसर दिया गया है जो अब तक का वर्ल का फास्टेस्ट प्रोसेसर है और जो सेम प्रोसेसर लगा है गैलक्सी नोट 9 और 1 प्लस 6 में तो ही प्रोसेसर आपको मि पास से गलती से यह confirm हुआ है कि आठ मेने के अंदर Pocophone F2 लांच हो रहा है जी हाँ दोस्तों बहुत यह बड़ी खुशकब्री की बात है शुव मी का Poco F2 लांच हो रहा है आठ मेने के अंदर ही अंदर जो कि Flipkart पर आ रहा है जहांकि Flipkart ने गलती से वहाँ पर बता दिया कि Poco F1 को आप रिप्लेस कर सकते हो Poco F2 के दोरा कुछ चन्द डिस्कॉंड के साथ तो इसमें क्या फिचर से यह आपको इस वीडियो में मैं आपको डिटेमेंट बताऊंगा तो दोस्तो फॉस्ट अफॉल यह waterproof waterproof water dust IPA X68 इस तरह से certified रहेगा डूल डियर कैमरा से रहेंगे इसमें जी हां और इसमें snapdragon processor तक का fastest जो नया लेटेस आ रहा है snapdragon 855 processor आएगा जी हां दूस्तो 855 और इसमें आपको notch मिलेगा water drop notch जी हां face unlock के साथ वो same infrared के साथ light के साथ आएगा और इसमें आपको कुछ unique features देखने मिलेंगे कुछ अलग features देखने मिलेंगे जो Xiaomi ने खासकर बने आया है Poco EF2 के लिए ऐसा सुनने में आया है बड़ इसमें आपको RAM मिलेगा 6 के जगा 8GB RAM इसमें variance मिलेगे आपको 128GB 256GB ऐसा दिये जाने वाला है और दोस्तो इसका dual rear camera से रहेगा जी हां 24 megapixel plus 60 megapixel dual rear camera और front camera रहेगा 24 megapixel क और इसमें आपको AI inbuilt मिलेगा जो काफी fast रहेगा काफी अच्छे fix आप निकल सकते हो और जहां तक इसमें आपको battery के बात आती है दोस्तों यहां पर आपको fast होजन image की battery मिलने वाली है ऐसा सुनने में आया है और यह mobile का ज़्यादा वजन भी नहीं रहेगा काफी कम रहेग कुछ नया technology यूज़ कर रहा है बैटरी के लिए और thermal cooling जो है इसमें और ज्यादा बड़ा दी गई है compared to Poco F1 के जगा तो gaming के लिए तो यह बहुत ही बड़ी हा रहेगा ज्यादा बिल्कुल भी heat बिल्कुल भी नहीं होगा heat का जो dispatch है वो पूरा अच्छा से निकल पाएगा compared to Poco F1 जी हाँ दोस्तो हमने देखा था Poco F1 में थोड़ा सा heat का issue हो रहा था बड़ यह Poco F2 में वो heat का issue नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर thermal cooling system जो pipe लगा हुआ है उसकुछ ज़ादा बड़ा कुछ अच्छा धंसे लगाया हुआ है तो दोस्तो यह था एक छोटा सा rumors की है या confirmation कीए regarding Poco F2 जो जल्दी launch हो रहा है आठ मने के अंदर flip card पे आपको मेरा वीडियो पसंद आ तो प्लेज देख लाइक कीजिए share कीजिए comments कीजिए जी हाँ जरूर comments में बुलिए कि आपको क्या लगता है इसकी price क्या होगी या कितनी होगी thanks for watching this video how on our day bye bye जाहिन